सो फाइनली गाइस आप लोग इधर देख सकते हो, मैंने अपना घर का कलर जो है वो पूरा चेंज करके पिकाचू जैसा कर दिया है। और साथ ही में गाइस इधर आप लोग देख सकते हो कि मेरा घर जो है अभी आयरन मैन जैसा हो चुका है। लेकिन गाइस कैसे मैंने ये सब किया, ये अगर आप लोग को जानना है तो इसके लिए आप लोग को पूरा वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा। सो चलो यार देखते हैं मैंने इन घर का जो कलर है वो कैसे चेंज किया है। सो, कुछ दिन पहले की बात है फ्रैंकलिन अपना स्कूल को खत्म करके घर जाने वाला था और फ्रैंकलिन को उसी दिन स्कूल का रिजल्ट आया और उसमें उसने टॉप किया था। और फ्रैंकलिन के पापा जो है उन्होंने प्रॉमिस किया था कि अगर फ्रैंकलिन स्कूल पे टॉप करता है तो इसको मिलेगा एक बढ़िया सा जेट पैक। तो इसके लिए फ्रैंकलिन आज जा रहा है घर में पापा को बताने के लिए कि उसको जो है एकदम फर्स्ट क्लास रिजल्ट हुआ है। तो देखते हैं इस फ्रैंकलिन को आज जो जेट पैक है वो मिलता है क्या। सो फाइनली फ्रैंकलिन अपने घर पे तो आ चुका है और देखते हैं अंदर जाके इसको जेट पैक मिलता है क्या। और गाइस जैसे फ्रैंकलिन तब घर पे आता है और देखता है राइट साइड में, तो इसको फाइनली जो अपना जेट पैक है वो मिल जाता है। मतलब कि पापा को पहले से ही पता चल गया था कि इसको जो है भाई रिजल्ट फर्स्ट क्लास मिल गया है, तो इस वजह से पहले से ही जो है फ्रैंकलिन को जेट पैक खरीद के दे रखा था। सो इसी बहाने भाई फ्रैंकलिन तो काफी ज्यादा खुश हो गया था। तभी यार फ्रैंकलिन एक काम करता है, ऊपर जाता है, बैग को रखता है और खाना खा के फ्रेश होके फिर नीचे आ जाता है। चलो भाई फाइनली मैंने खाना भी खा लिया और फ्रेश भी हो चुका हूँ। अभी मैं बाहर जाके भाई जल्दी से जेट पैक को टेस्ट करता हूँ और देखता हूँ जेट पैक चलाने में कैसा लगता है। सो फ्रैंकलिन घर से बाहर आते ही भाई जल्दी से जेट पैक को उड़ाने के लिए चलता है, क्योंकि वो काफी ज्यादा एक्साइटेड था और इसी बहाने से फ्रैंकलिन भाई जेट पैक को चलाने के लिए बैठ चुका है। और गाइस इसने भाई एक्सेलरेटर करना भी चालू कर दिया है और देखो फाइनली फ्रैंकलिन उड़ना चालू कर दिया है। और तभी फ्रैंकलिन सोचता है कि क्यों ना गाइस आज जो है पूरा सिटी को घूम लिया जाए। और देखो भाई पुलिस स्टेशन के ऊपर से जा रहा है फ्रैंकलिन और भाई कितना मजा आ रहा है उसको। तो तभी यार इसके मन में एक ख्याल आता है क्यों ना भाई एकदम ऊपर में जाया जाए कि कितना ऊपर तक ये जो अपना जेट पैक है ये जा सकता है। तो ऐसा बोल के फ्रैंकलिन अपना जेट पैक को पूरा एक्सेलरेट करता है और तभी यार धीरे धीरे करके फ्रैंकलिन ऊपर जाने लगता है। तो ऐसे धीरे धीरे करके ऊपर जाते जाते फ्रैंकलिन बहुत ऊपर चला आता है और उसके बाद ये देखता है कि ये भाई एक सिटी के अंदर आ चुका है। पता नहीं इसको भाई ये कौन सी सिटी में आ चुका है और ये नीचे जो है भाई पेड़ है इसके अंदर अटक चुका था। तो तब यार फ्रैंकलिन क्या करता है, थोड़ा सा आगे जाता है ताकि इसको रास्ता जो है वो मिल जाए। तो इसी बहाने थोड़ा सा आगे जाता है फ्रैंकलिन और तभी यार फ्रैंकलिन फिर से ऊपर जाना शुरू कर देता है। और गाइस तभी यार उसको मिलने वाला था एक बड़ा सा सिटी, जो कि इसको पता ही नहीं था कि हमारे शहर के जो आसमान है हमारे सिटी के, भाई उसके ऊपर भी और एक सिटी है। तो देखो फाइनली फ्रैंकलिन उस सिटी के अंदर आ चुका था और फ्रैंकलिन इधर काफी ज्यादा एक्साइटेड हो गया। और जैसे इधर आया वो देखा कि भाई इधर तो एक यूएफओ है, भाई ये देखो भाई ये रहा यूएफओ। और इसने भाई थोड़ा सा आगे गया तो इधर मिला उसको एक हेलीपैड और इधर एक भाई मॉल भी था। और देखो भाई ये ट्रेडमिल, सॉरी ट्रेडमिल नहीं, ये भाई क्या बोलता है इसको, एयर टर्बाइन बोलता है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है, ये सब था इधर। और फ्रैंकलिन जैसे ही थोड़ा सा आगे आया देखा कि भाई उसका घर भी है इस सिटी में। तब यार फ्रैंकलिन सोचने लगा यार मेरा घर का कॉपी भी हो चुका है। तो तभी भाई फ्रैंकलिन के मन में एक ख्याल आया क्यों ना मेरा घर का जो टेक्सचर है उसको चेंज कर दिया जाए। और पहले तो फ्रैंकलिन क्या करता है कि ये जो पूरा सिटी है इसको ढूंढ मतलब घूमता रहता है और भाई देखता है कि भाई कितना बढ़िया सिटी है। और फ्रैंकलिन सोचता है कि भाई इस सिटी में वो शिफ्ट हो जाएगा, लेकिन यार उससे पहले वो अपने घर का जो कलर है वो भी चेंज करने वाला है। और ये बात सोच के भाई फ्रैंकलिन चला आता है नीचे। सो चलो यार अभी चलते हैं नीचे और नीचे जाके अपना घर का जो कलर है वो चेंज करते हैं हम लोग। सो फाइनली गाइस फ्रैंकलिन अपने घर पे आ चुका है। और भाई अभी यार थोड़ा सा एक काम करता हूँ, मैं अपने जेट पैक को इधर ही रखता हूँ और भाई इधर से उतर जाता हूँ। तभी यार फ्रैंकलिन पूरा घर को देखने लगता है और देखता है कि भाई इसका कलर तो काफी ज्यादा फीका फीका और पुराना सा लगता है। तो तभी यार फ्रैंकलिन एक काम करता है, तो तभी उसके मन में ख्याल आता है क्यों ना आरजीएस टूल का इस्तेमाल किया जाए। सो जैसे ही वो आरजीएस टूल को ओपन करता है और इधर भाई लिखता है हाउस टेक्सचर चेंज। सो तब यार देखते हैं क्या होता है। सो इधर इसने लिख दिया हाउस टेक्सचर चेंज और जैसे ही लिखा और ओके पे क्लिक किया और जैसे ही राइट पे क्लिक किया फाइनली उसे एक लोकेशन मिल चुका है। अरे ये तो एक पिकाचू है और ये अपना ओल्ड हाउस के अंदर अटका पड़ा हुआ है। तो तभी यार फ्रैंकलिन क्या करता है, अपना जो है एक बाइक को बुलाता है। सो उसने ये काम किया कि अपना जो थ्री थाउजेंड मतलब एच वाला बाइक है उसको ले लेता है और इसको लेके चलता है जल्दी से ओल्ड हाउस के अंदर। सो फाइनली यार मैं आ चुका हूं अपने ओल्ड हाउस पे और भाई मुझे भी जाना पड़ेगा अपना जो ओल्ड हाउस का गैरेज है उसमें, और उसमें मुझे पिकाचू मिलने वाला है। लेकिन जैसे ही फ्रैंकलिन ओल्ड हाउस के गैरेज के सामने आया उसने देखा कि भाई इधर तो भाई पूरा एक कंटेनर लगा हुआ है और अंदर कैसे जाए वो ये सोच ही रहा था। तभी उसको मन में एक ख्याल आया क्यों ना भाई आरजीएस टूल का फिर से यूज किया जाए। तो इधर आरजीएस टूल में जाता है और जाके मोड ऑन लिख लेता है। सो मोड ऑन लिखने के बाद यार इसका जो मोड है वो ऑन हो जाता है। और अभी यार जैसे ही वो पिस्तल निकाल के भाई ये कंटेनर पे शूट करता है और ये कंटेनर जो है गायब हो जाता है। तभी यार फ्रैंकलिन दौड़ के भाई चलता है इस वाले गैरेज के अंदर और जैसे ही वो गैरेज में आता है फाइनली उसे जो पिकाचू है ये मिल चुका है। सो देखो गाइस पिकाचू देखने में कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है। तभी यार उसने क्या किया कि भाई ये पिकाचू को अपने बैग में रख के फिर से गैरेज से बाहर निकल के आ जाता है और फिर चलता है अपने ओल्ड हाउस के अंदर, सॉरी ओल्ड हाउस नहीं जो न्यू हाउस है उसका उसमें, क्योंकि उसका टेक्सचर ही वो चेंज करने वाला था। सो फाइनली फ्रैंकलिन अपना पिकाचू को लेके आ चुका है अपने न्यू हाउस में और अभी ये इसका टेक्सचर जो है ये चेंज करने वाला है। और इसके लिए भाई इसको जो है सबसे पहले बाइक से उतरना पड़ेगा और फिर भाई इसको जो है बैग से पिकाचू को स्विमिंग पूल के अंदर फेंकना है। और जैसे फ्रैंकलिन स्विमिंग पूल के सामने आया और पिकाचू के स्विमिंग पूल पे फेंका तो फाइनली गाइस आप लोग देख सकते हो कि हमारा घर का जो कलर है वो पूरा चेंज हो चुका है और भाई ये पूरा येलो येलो हो चुका है। देखो यार अंदर चल के अभी दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। और देखो गाइस अंदर पे भी भाई पिकाचू का जो गाल में निशान होता है और जो मुंह है वो सब बने हुए हैं, देखने में कितना ज्यादा प्यारा लग रहा है। सो चलो यार ऊपर जाके मैं आप लोग को अभी जिम साइड भी दिखा देता हूँ। सो देखो गाइस जिम साइड भी कितना बढ़िया लग रहा है। तो अभी तो जिम करने में भाई काफी मजा आएगा, पूरा घर काफी ज्यादा क्यूट क्यूट लग रहा है। सो फाइनली भाई फ्रैंकलिन ने अपना घर का टेक्सचर तो चेंज कर लिया। सो देख सकते हो भाई घर का टेक्सचर पूरा चेंज हो चुका है। और फिर फ्रैंकलिन सोचता है कि ना और एक कलर किया जाए, इसका टेक्सचर कोई और दूसरे कलर में चेंज कर दिया जाए। सो जैसे ही फ्रैंकलिन ने फोन को बाहर निकाला उसके पास एक और लोकेशन आ चुका है जो कि एक आयरन मैन का था और ये इसको मिलने वाला है। इस घर के पास में ही एक रैंप है, सो इसके ऊपर मिलने वाला है। सो फ्रैंकलिन फोन को अंदर पे रख के जाता है अपने जेट पैक के पास, क्योंकि उसको भाई जेट पैक को लेके जाना था उसी वाले लोकेशन पे। और पापा ने आज इसको ये गिफ्ट करके काफी बढ़िया काम किया। तो फाइनली फ्रैंकलिन अपना जेट पैक को फुल स्पीड में चलाते हुए चलता है वही रैंप में। तो रैंप उसके सामने ही था और उसको उधर मिलने वाला था आयरन मैन, जिसकी मदद से वो इसका घर का जो टेक्सचर है वो आयरन मैन की तरह बनाने वाला था। तो तभी यार फ्रैंकलिन क्या करता है, इस मेगा रैंप के ऊपर आ जाता है एकदम। और अभी इसको सेफली जो है लैंडिंग भी करना पड़ेगा, अगर गिर गया तो भाई खत्म, ठीक है। सो इसके लिए भाई ये धीरे धीरे करके जो है सेफली इधर लैंड कर लेता है और लैंड करने के बाद इधर उतरता है और जैसे लेफ्ट में मुड़ता है फाइनली इसको जो आयरन मैन है वो मिल चुका था। तो ये क्या करता है, इसको भी अपने बैग में रख लेता है। सो फाइनली मैंने आयरन मैन को तो अपने बैग में रख लिया। सो चलो यार अभी जेट पैक को फिर से लेते हैं और चलते हैं अपने घर पे। घर पे जाके यार इसको फेंकते हैं अपने स्विमिंग पूल पे और देखते हैं अपना घर का कलर कैसा टेक्सचर में चेंज हो जाता है। तो ये बोल के भाई फ्रैंकलिन आ जाता है अपने घर पे। और घर पे आने के बाद यार ये सोचता है कि चलो यार अभी मैं जेट पैक को लेके नीचे चलता हूँ और देखता हूँ अपना घर का जो कलर है वो कौन से कलर पे चेंज हो जाता है। तो तभी यार फ्रैंकलिन इधर जेट पैक को रखता है और जाता है स्विमिंग पूल के पास और जैसे ही इसने आयरन मैन को इसमें फेंका तो देखा कि इसका जो कलर है भाई पूरा टेक्सचर चेंज हो चुका है। और देखो भाई ये देखने में कितना ज्यादा मस्त लग रहा है, गोल्डन और रेड कलर का जो कॉम्बिनेशन है भाई कितना बढ़िया लग रहा है। देखो अंदर भी कितना मस्त लग रहा है। और चलो यार भाई पूरा लिविंग रूम, बेडरूम भाई सब कुछ बहुत बढ़िया लग रहा है। और अभी चलो यार जिम एरिया भी देखते हैं और देखो भाई जिम एरिया भी कितना मस्त लग रहा है। सो फाइनली गाइस हम लोगों ने तो भाई दोनों टेक्सचर को कर लिया है और आप लोगों को इनमें से कौन सा टेक्सचर सबसे बढ़िया लगा मुझे जरूर आप लोग कॉमेंट करके बताना। सो, चलो यार आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद दोस्तों।